दूस्तों एक बार फिर से एसिया कब 2022 में भारत पाकिस्तान आमने सामने हैं दोबई इंटरनेशनल स्टेडियम में ये मुकावला खेला जा रहा है और अगर आप भी चाहते हैं टीम इंडिया एक बार फिर से पाकिस्तान के ऊपर बड़ी जीत हासिल करें बुरी तरह पाकिस से MS धौनी ने भी अपनी राय रख दिये कि किस प्रकार से टीम इंडिया की प्लेइंग लेवन होना चाहिए टॉप अफ दी आर्डर किन बैट्समें को खेलना चाहिए ओपन किसे करना चाहिए पुरे चेंजेंस हम देखें प्लेइंग लेवन हम देखें उससे पहले आपक स्टेडियम में टीम इंडियान पहला मुकाबला पाकिस्तान को बुरी तरह हराया था रवन जड़ेजा के रूल आउट होने से अक्चर पटेल की बापसी हुए टीम में अक्चर पटेल रवन जड़ेजा की जगह लेने वाले हैं ये तो चेंज हुआ ही है साथी साथ जिस करके MS धौनी कूल काम कमपोस्ट कपतान है उन्होंने कहा कि केया राहूल को अभी बैक करना चाहिए केया राहूल अच्छी परफॉर्मेंस लेकर आएंगे ओपनिंग के लिए अभी भी केया राहूल पर भरोसा दिखाया जाना चाहिए तो वहीं आवेस खान की परफॉर्म MS आ नहीं रही है दो मुकाबलों में मौका दिया गया 14 प्लस की एकोनॉमी के साथ रस दिये और मात्र एक विकेट ही हासिल कर पाए है और इनके रिप्लेस्मेंट के तोड़ पर रभी विस्नोई को प्लेइंग 11 में खिलाने का सजेसन दिया है तो मुकाबले से ठीक पहले इस सभी चिंजिस के बाद अगर हम टीम इंडिया की प्लेइंग 11 को एक बार फिर से देखते हैं तो किया राहूल रोहित सर्मा एजा उपनर रहने वाले हैं मिडल और में विराट कोली सूर्य कुमार यादा भार्देक पाइंडिया रहने वाले हैं दिनेस कार्थिक इस मुकावले में टीम इंडिया की जीत तो हो नहीं है लेकिन मुकावले के हीरो कौन होंगे किया राहूल रोहित सर्मा विराट कोली सूर्य कुमार यादा भार्देक पाइंडिया कमेंट करके हमें अभी वताएं और मैच के दौरान सभी लाइव लेटेस्ट केट अपडे रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखले बैल आइकन पर अल प्रेस करके रखले धन्यवाद